नमस्कार स्वागते आपका हमारे खास कारिक्रम मैं मैं हूँ आपके साथ सचिन शिर्वास्ताव विधान सवा चुनाव लोग सवा चुनाव और आप बारी है नगर निकाय चुनाव की 36 गड़ में महापार को अप्रत्यक्षर प्रणाली से चुनाव होने है जिसको लेकर विपक्ष लगातर सरकार पर वार्ग कर रहा था और इसको लेकर हाई कोट में याजिका भी लगाई गई थी जिस पर सुनवाई हुई और हाई कोट ने राज्य शासन को नोटिस चारी कर ज जब आप मांगा है मावले की सुनवाई चीफ जेस्टेस रामचंद्र मैनन की डिवीजन में हुई है वहीं इस मावले में अगली सुनवाई 28 नवंबर को होनी है जन्ता जोगी कॉंग्रेस के विधायक धर्मजीत सींग समेत अन्य लोगों ने हाई कोड में महापार के अप अध्यादेश पारित किया है जिसके माध्यम से वो जन्ता का महापार और अध्यक्ष चुनने का अधिकार उसको हटाने का अधिकार जन्ता से छीन रही है उसका हम पूर जोर विरोध करने वले हैं सरकार के अध्यादेश पारित करने के पीछे सीधे सीधे दो कारण दिखते हैं एक तो सत्ता का जनता से और जनता का सत्ता से विश्वास उड़ गया है और दूसरा सरकार ने पबलिक की जगा पुलीस पर भरोसा जताया है प्रजा की जगा पैसे पर भरोसा जताया है रोक्त को दल बदल को बढ़ावा मिलेगा वही प्रदेश्व सरकार इसको लेकर तर्क दे रही है कि ऐसा करने से चुनाव के खर्चे में कमी आएगी और चुनाव का स्ट्रगली करण होगा राजनितिक दलों के निर्वाचन वेय में भी कमी आएगी अप्र समयती जो बिंदु जिन पर विचार करना है चुनाव प्रत्यक्षोओ या अप्रत्यक्षोओ कैसे होगा ये उसकी रिजन दिये है निर्वाचन वेय में कमी के बारे में सुझाओ जो भी हो लेकिन चुनाओ के समय हंगामा ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता कभी वीम की विश्रसनियता को लेकर हंगामा होता है और कभी किसी और बात को लेकर हंगामा होता है लेकिन 36 गड़ में जो हंगामा हो रहा है उसमें आगे क्या कुछ होगा वो आने वाले समय में पता चलेगा डेस्क रिपोर्ट तो इसी विशे पर हम चर्चा करेंगे हमारे साथ इस्टूडियो में मेहमार मौझूद है सबसे पहले परचे करा देती है धनिजय ठाकुर है कॉंग्रेस की प्रवकता है इसके साथ भगवानु नायक है जे सी सी जे प्रवकता है और साथी डिजीयाने असमू के सलाकार संपा लिए क्या कहेंगे आप देखिए राजित प्रकाम में तर्वी निकानी चुनाओं को खास कमाप हो रहे हैं तर्वी नगरपालिके में इन सभी का अपर्फेश्ट अच्छा निन्ने राज की जनता के हीद में है उस पाइसात के हीद में है तुनिशितों पर इस पैसले से जो द्राज की पक्षी दल है जो भाइबीत है इसके बाद राज की पक्षी दल नगरीकाई चुनाओं में जाने से पहले एक प्धास अम्माले के हार शुक्तार कर लिए है और इस में हार बचने के लिए कारव सभी कर रह है और निशीट नियाल्य ही से जवाब प्रस्ट करेंगी लेकिन इस प्रकाइब कर लेंगे लिए उसके बाद भी तरहां रहें कि आपको यह कहना है कि दंते बारा का उप्चना हुआ चत्रकोर का उप्चना हुआ उसमें जनता रहें आपको चुना तो यह वाला यह वी ऐसा ही हो जाना दीजिए परशादो की माध्या मैं से का इसमें आप देखेंगे जब नगरी निका कि हम पात कर लें लगापालीका के बात कर लेंगे पंचादू की बात कर लेंगे इसका सिधा सब्वा आप जनता के मुल्कु सुझाहों से रहता है और यह तरकों की बात की जाए तो कहीं न पॉइंट को लेकर शायद हाइ यह बात तु ठीक है यहां दो अलग अलग बात हैं ये बात सही है कि यह अधिकार राजसरकार को है कि इस्थाणी निकाएय चुनाव और पंचायतों के चुनाव उसकी वह किस तरह है उसको सुविधा रहेगी की प्रबंदों में जिए अगर चाहे तो दली आधार का पर करा ले चाहे तो वह गैर दली आधार पर करा ले जैसा कि अभी चाहते हैं कि दली आधार पर चुना हो इसी आधार को लेकर के हाय कोट्प में गई है ये तारकिक दरस्टी से बिलकूर ठीक बात है कि दल बदल कानून अगर बिधायक पर लागू होता है यो पर शरकारолж न का बनीक होना पड़ेगा चुकि उस अभी जो कानून है जो राजिके निर्वाचन के कानून अलग है और जो राजिके निर्वाचन के कानून अलग है राजिके निर्वाचन में चुकि राज का एक निर्वाचन अधिकारी अलग होता है आम चुनाओं में जो चुनाओं अधिकारी वो अलग वो चुनाओं आए उसको कंट्रोल करता है यह राज का कानून अलग होता है इस पर यह स्याद्धान्तिक सवाल है नीतिकत बात है इस पर तो कें सरकारें राइश्टान मद्द प्रदेश उच्छतिस गड़ तीनों सरकारों ने ये काया का दली आधार पर हम चुनाव नहीं करेंगे तो अब उसके पीछे जो भी कारण हो लेकिन कुल मिलाकर करके ये एक बहस का बिंदू तो है बिल्कुल और फैसला नीतियां बने तो फिर जनता ने बनाया तो वह भी तो फैसला ले सकती है कि अब हम ये परिवर्तन चाहते हैं तो आपको आपत्ती क्यों तो जहां पर जनता के अधिकारों का हरन होता है तब वहां की जनता है वो नियाले के दर्वाजा खाती है तो ठीक इसी तरीके से इस पर देश महापॉर अध जनता के अधिकारों कहानन है इसको लेकर के हमारे पार्टी के विधायक दर्वकी नेता मानी धरंजी सिंगी ने प्रदेश के सबसे बड़े न्याइट मंदिर उच्छी नियाले में जाकर कि याची का डायक की और हमारी याची का को स्विकार करते हुए मानी उच्छी निय प्रत्यक्षी जो चुना होते थे मात्रा एक मजधिकार उसको अपर्तिया प्रत्यक्ष किया गया कि अँसका फ्लोट्र मरे अफनी हो उसको चूंती रही है अब सरकार के दौरा अजर और आगर आपने दस मेने में एक अच्छी आग ऑंकिया opponents will continue to fare अगर क्या ऐसी जबुरत पड़ गई कि आपको जो है प्रतियक्ष चुनाव करने की पड़ी जब की लगातार आप देखेंगे जो रायपूर नगर निगर की बात करूँ तो भीकव दस साल से महापूर का जो सीट है वो कहीं न कहीं पहले महापूर किरनमी नाइग जी ती वर अगर आपको यह सवाल मैंने उनसे किया था और एक सवाल आपसे और करना चाहता हूं जैसा कि जोगी जी ने अभी कहा कि दलिये कानून यहां पर लागू क्यों नहीं है तो आपको डर है क्या इस बात का कि आपके कुछ पारशाद आ जाएंगे तो हो सकता है कि कि किसी और पाइटी में चले जाएंगे कि आपको यह डर है क्या कि आपको डर है कि आपको डर है क्या कि आपके अगर बन गए पारशाद बन गए तो इसके बाद वो चले जाएंगे डर है क्या इस बात का कि इसमें वाली बात नहीं है कानुन का दुर्पयोग नहीं होना चीए सट्था जो उपयोग है वो जनता की हितों की लगोना चीए उनके अगर चली धनगा जी क्या कुछ कहेंगे आप देके निशीर पर मुखतमां की मानि ठुपेद लगी कि सरकार निगर भी कर चुनाओ उस उसको अपर्टेक्ष बढ़ानी कराने पर दो निड़ना लिया है और आप देखेंगे आप सरकार ने भी भचला कर लिया कि पारसदों की द्वारा जो पारसद के जो उम्मी द्वार होगा उसकी खर्ची की सिमा तै कर दी गई है पांच लाग रुपए के ज्यादा पारसद ख अगर वो जनता के पीज में जाने से घबरा रहे हैं तो तो चुनाओ नहीं लगाए लेकिन लेकिन दर है ना इस बात का जिक्र कि आए कि यह खरीद फ़रोगत होगी इसमें जो कि दल बदल कानून नहीं लागू हो रहा है सब चीज में लागू है तो यहां पर क्यों नहीं है लागू इस बीच आप लोगसबा चुनाओं हर बार भूल जाते हैं लोगसबा चुनाओं में भी आपको क्या नकारा था ना चुनाओं का सरली करण हो जाएगा चुनाओं में विया का एक मसौदत है कर दिया हुआ है यह बाते तो कहा जाए कि हाँ ठीक है इतना फिक्स है अमाउंट फिक्स है लेकिन क्या जमीने हकी वाकिए में उसके अंदर गाती चुनाओं होता है और दूसरी बात यह भी आती है कि मान के चलिए महापौर अभी किसी और पार्टी का है पता चले कि महापर अलग है वह दूसरी पारटी के तो अबार यह जोड़ देखने को मिलता है यह जोड़ हम देखते हैं तो ऐसे देखते थे रहे लोक प्रिक्रिया का सरलीकरण सरली करन तो कुछ भी नहीं होता जैसे यह चुनाव प्रिक्रिया है वैसे वो चुनाव प्रिक्रिया है मैं समझता हूँ दोनों चुनाव प्रिक्रिया हैं एक प्रकार से समान रहे हैं दूसरा जाहता है कि खरचे का सब्वाल लोगबक घोसका बल्कि अगर दली आधार पर नहीं है यह तो जियुदो have जादा हूर सकती है कि पूए बहुत जादा अधर इस good वह वहीं बढ़ती है चोनाव की तो बहुत जाधा नहीं एक सी रहेगी ना तो ये सरल है ना वो कटेने ना ये कठेने ना वो सरल थो दोनों का समान है लेकिन इसमें जो एक बात से विधा रहेगी यह आपने बिल्कुल ठीक कहा कहीं नगर निगम कि मेर किसी और पार्टी का रहा और विदायकों जो पार्षदों का जो दल है वो किसी और पार्टी का रहा इससे कम सकम यह बात जरूर होगी कि जो पार्षदों का जो बहुमत होगा और जो पार्षदों का उसी बहुमत का मेर होगा तो चुनाओं में कम से कम उसमें बहुत ज बीधान सबा में मुद्दी कुछ अलग काम करते हैं और नगर डिगमों नगर-पालिकाओं को जो इस्थानी निकाए के चुना होते हैं, इनने में कुछ अलग मुद्दे काम करते हैं, चुनाओं का जो इस तर्ड जितना हम gorgeous होते चले जाएंगे, कि लोक सबा से वढ़ा से व करता रहे गा उसमें नीती चिव् sticknd dont उसमें बहुत जादा माइने नहीं रखते है यही कारण हमने अभी देखा कि लोग सवह में अलग तरह की रिजल्ट आये और विदान सभावों में अलग तरह की रिजल्ट आये और यह यहां लोग सबाई में अलग लोगों ने पसंद किया और विधान सबाई में misma मैं क Raw ties की चुनाउ में मद्दाता ने विधान सबाई नोग का तो ऊस्त्य की तरीकी से यह इसमें भी होगा यह कहा लिए बात अलग हैं तो लको साज है एकर सरकार को यह ठीक लगता है तो उसमें अब सरकार करें, चूंकि मामला बादालत में चला गया है, अब अदालत सरकार से जवाब मांगा है, अदालत इस पर अब जो भी निरने लेती हो, क्लमिलाकर के तरीके दोनों के लगबग लगबग समान है, ना कुछ सराल है, ना कठेन है. बिल्कुल भगवानु नाहिक जी अगर बात की जाए जैसा कि कॉंग्रेस के प्रवक्ताओं का साथ तौर पर ये कहना है कि माइशी को लेकर बात की जाए कि महापऊर अलग है माइशी अलग है तो आप ये मानते है कि कुछ ना कुछ जगए पर अगर ऐसा होता है तो विकास कारबादित होते हैं और चूकि ये चुनाओ बो चुनाओ है जैसा कि रमेशी बता रहे थे कि जितनी इस्तानी लेवल पर ज ले जाएगा भाई कि मेरे सामने वाली सड़क कैसी है नाली कैसी है मुझे पानी की सुब्दा में लिए जो कि ये तो इस्थानिये मुद्व पर चुनाओ लड़ा जाता है तो इस्थानिये मुद्व पर अगर आप खरा उतरते हैं तो पारशद आपके ज्यादा बनेंगे पारशद ज्यादा बनेंगे तो आपका मेर होगा तो इसमें क्या कोची दिखाते हैं? तो कहीं न कहीं उसने सत्ता का दुर्पयोगी भी किया, कमिशन भरी भी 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 वश्ट अचार भी हुआ और आज अगर कांगरेस सत्ता 15 साथ भाहरतियर अचनक आई है इसमें कॉंग्रेस को इसरे नहीं जाता ये तो भार्ती जनता पार्टी की कुसासन थी नायक जी तो आप क्यों नहीं आए? सवाल मेरा ये है, लड़े तो आप भी थे, आप तो गठवर्दन के साथ लड़े थे, तो आप क्यों नहीं आए? कॉंग्रेस ही क्यों आई? दनन्जी जी आपके पास आँगा, मैं सवाल कर रहा हूँ, दनन्जी मैं सवाल कर रहा हूँ, भगवानु जी देखे, हमारे जीत कर जो कारण है, नहीं जीतने कर जो कारण है को हम बता दें, कि 36 वड़ की इतिहास में पहली ऐसी पार्टी है, जिसे छेतरी दर का मानने तो प्राप्त होता है, और दो महीने पहले हमें चुनाओचिन ने मिला अधरनी, और इतने कम समय में हमने 14 परशें आने वाले समय में आप अपने अजोल मविश्य देखते हैं, धनजा जी सीधा सवाल आप से यह है कि हाई कोर्ट ने अब तो आप से जवाब माग लिया है, तो आगे क्या कुछ रणनीती रहने वाली है? दरंजा जी, आप से सवाल, बताइए ने को सवाल आप से जवाब माग लिया है, क्या कुछ रणनीती रहने वाली है, आपकी चुकी जनता भी अप देखने लगी है तरची निगाह करके कि हाई कोर्ट ने भी जवाब माग लिया है, इस मामले में? जी जनता भी जाने से बहुत खूस है, और दुखी वही लोग है जो जनता की में जाने से खबरा रहा है, क्योंकि जो उन चुनाओं जो हो से परणाम देख चूगा है, फिलाल आठाइज को इस मामले में सुनवाई होती है, क्या कुछ सामने नकल के आता है वो भी हम सभी ल होने के लिए धने जे शुक्रिया आपका भगवानु जी शुक्रिया, इसके साथ ही रमश्ची आपका भी बहुत-बहुत और शुक्रिया इस पूरी चर्चा में शामिल होने के लिए, तो मुद्दा था आज का ये पर क्या प्रत्रचर पढ़ाली के तोर पर ये चुनाओं झाल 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 झाल